हेलो फ्रेंड्स, आपके साथ इस वीडियो के अंदर मैं बात करने जा रहा हूँ IDFC first bank limited के बारे में। जैसा कि आप स्क्रीन पे देख रहे हैं कि IDFC first limited ने थर्टी सिक्स रुपीज़ का एक काफ़ी अच्छा जो है हर्डल था, उसी के आसपास जो है क्लोजिंग दी है। तो बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं उनके मन में ख्याल आ रहा है कि क्या अभी इस शेयर्स को ख़रीदना चाहिए, क्या इस शेयर्स को बेचना चाहिए, क्या इस शेयर्स को होल्ड करना चाहिए। तो देखिएगा, इस शेयर्स के बारे में मैं कुछ हिस्टोरिकली चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर दूँ। इस शेयर्स को मैं काफ़ी लंबे समय से जो है कवर कर रहा हूँ। हालांकि ये जो शेयर्स है forty two forty five rupees के आसपास जब था तब से मैं इसको आप के चैनल के माध्यम से जो है कवर करता रहा हूँ। तो अभी ये जो प्राइस है thirty six rupees and seventy five पैसा, ये प्राइस अभी हमें देखने के लिए मिले और उस हमने अट्ठारह रुपये के प्राइस भी जो है मार्च के अंदर हमें देखने के लिए मिले। अब यहाँ पर thirty six rupees and seventy five पैसा लगभग जो मार्च के लोज़ हैं वहाँ से हंड्रेड परसेंट रिटर्न जो है दे चुका है। तो अगर उन रिटर्न्स को अगर हम यहाँ पर देखने की कोशिश करें शेयर प्राइस में तो करीबन हंड्रेड परसेंट है। लेकिन अगर दूसरी तरफ बात करें कि बैंकिंग सेक्टर में क्या वास्तव में तेज़ी आ गई है, तो अगर हम इस सिनेरियो को थोड़ा सा देखने की कोशिश करें तो निफ्टी तेरह हज़ार के ऊपर है, बैंक निफ्टी उनतीस हज़ार छः सौ, उनतीस हज़ार सात सौ पे एक रेजिस्टेंस फेस कर रहा है। तो ये जो पूरा लेवल है ये रेजिस्टेंस वाला है। तो यहाँ पर जो मेरा व्यू है वो डिफरेंट तरीके के जो इन्वेस्टर्स और ट्रेडर्स हैं उनके लिए अलग-अलग है। तो यहाँ पर इस एनालिसिस को करने से पहले मैं एक बात करना चाहूँगा कि देखिएगा, वी वैद्यनाथन जी जो है IDFC First Bank को जो है लीड करते हैं और उनकी क्रेडिबिलिटी पर जो है किसी भी तरीके का डाउट किसी को भी जो है नहीं है। लेकिन अगर हम इस साल के दौरान अगर हम देखें तो जो भी क्वार्टर्स गए हैं वो दो क्वार्टर गए हैं। तो जो जून क्वार्टर के रिजल्ट्स आए थे तब हमने देखा कि बैंक ने काफ़ी अच्छे प्रोविजंस जो है कोविड रिलेटेड जो है बनाए हुए थे और उनके बावजूद भी जो है कंपनी ने प्रॉफिट रिपोर्ट किया। उसके बाद सितंबर क्वार्टर के अंदर भी कंपनी ने प्रॉफिट रिपोर्ट किया। तो ये काफ़ी खुशी की खबर थी शेयर होल्डर्स के लिए। लेकिन उसके बीच में क्या वो प्रोविजन सफिशेंट होंगे, ये अभी भी जो है एक डाउट जो है बना हुआ है, क्योंकि मॉरेटोरियम से रिलेटेड जो भी लोन बुक है वो आज भी जो है डिस्प्यूट के अंदर है और सुप्रीम कोर्ट के अंदर इंटरेस्ट वेवर के ऊपर जो है केसेस जो है अभी पेंडिंग है। तो यहाँ पर अगर हम सारे पैरामीटर को देखें, इस एंगल को देखें और दूसरे एंगल को अगर हम देखने की कोशिश करें तो दूसरा एंगल है कि जो करीबन 800 करोड़ के आसपास का जो प्रोविज़न था, जो आइडिया का बैंक ने राइट ऑफ किया और राइट ऑफ करने के बाद उसका सारा का सारा कोविड प्रोविजंस में शिफ्ट कर दिया। तो यहाँ पर उसकी जो शिफ्टिंग है वो वास्तव में balance sheet to balance sheet हुई है, यानी कि प्रॉफिट एंड लॉस के अंदर उसका इम्पैक्ट नहीं आया। तो हमारे मन में एक ख्याल आया कि क्या पिछले क्वार्टर में प्रॉब्लम ज़्यादा सीवियर थी या इस क्वार्टर में ज़्यादा सीवियर थी? तो हम लोग जानते हैं कि जो जून क्वार्टर है वो ज़्यादा सीवियर था बजाय कि इस क्वार्टर के। तो क्या पिछले क्वार्टर में मैनेजमेंट ने सही तरीके से प्रोविज़न नहीं बनाए थे, और क्या इस क्वार्टर में अगर आइडिया का जो प्रोविज़न था उसको अगर हमने राइट बैक किया तो क्या उसको प्रॉफिट एंड लॉस में नहीं डालना चाहिए था? इसका मतलब है कि जो बैंक ने पूरा का पूरा प्रोविज़न जो है राइट ऑफ करके सीधा कहाँ पे शिफ्ट कर दिया, वो शिफ्ट कर दिया सीधा balance sheet to balance sheet. तो एक डाउट जो है वो रेज करता है कि कहीं कंपनी ने जो है प्रोविजंस कम तो नहीं बनाए थे पिछले क्वार्टर में, जून क्वार्टर में, और अगर उनके पास अब जो क्वार्टर इस सितंबर क्वार्टर में प्रॉफिट उनके पास आया तो आइडिया का जो प्रोविजंस था उनको उन्होंने सीधा सीधा जो है शिफ्ट कर दिया balance sheet to balance sheet, यानी कि एक रिजर्व एंड सरप्लस की एक हेड से दूसरी हेड में डाल दिया। तो यहाँ पर एक असमंजस की स्थिति जो है एक फंडामेंटल एनालिसिस के नाते जो है मेरे मन में थी। तो इस डाउट की वजह से हमें अभी भी जो है क्लियरिटी अगले क्वार्टर तक ही जो है पता चलेगी। तो मेरा यहाँ पर जो अभी वर्तमान में विचार है और जिस तरीके का टेक्निकल सेटअप है अभी, क्योंकि टेक्निकल सेटअप काफ़ी जो है स्ट्रॉन्ग है, बुल्स के फेवर में है, लेकिन वहीं पर अगर आप फंडामेंटली देखने की कोशिश करेंगे तो शेयर्स जो है अभी कोविड सिचुएशंस को देखते हुए और जो असेट्स क्वालिटी के प्रोविजंस पे मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर अब जो शेयर है ये जो है अब वैल्यूड हो गया है, फेयरली वैल्यूड है। तो यहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग जो है कर की जा सकती है जिन लोगों ने भी पच्चीस रुपये, चौबीस रुपये या तीस रुपये से नीचे के भाव पे जो भी शेयर्स खरीदे हैं। अगर आप ट्रेडर हैं तो मुझे ऐसा लगता है कि ट्रेडर के नाते भी एक बार इसमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए। क्या नए शेयर्स एक्यूमुलेट करने चाहिए? देखिएगा, नए शेयर्स एक्यूमुलेट करने के लिए जो लोग एसआईपी मोड के अंदर शेयर्स को बाय करते जा रहे हैं उनके लिए तो देखिएगा जो भी डेट उन्होंने रखी है उस डेट पर वो जो भी अमाउंट invest करते हैं उसमें वो कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन जो लोग लमसम में इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं, का प्लान कर रहे हैं, मुझे लगता है कि वहाँ पर जो है उनको भी थोड़ा सा विचार करना चाहिए और नेक्स्ट क्वार्टर के रिजल्ट से जो है क्लैरिटी आएगी। और मार्केट बहुत अच्छा जो है रनअप कर चुकी है और बहुत बार जो है हमने इन्वेस्टर्स को और इवन जो ट्रेडर्स को जो स्टॉप लॉस नहीं लगाते हैं उनको ऐसे प्राइस पे फंसते हुए देखा है। हालांकि अगर बहुत ही अगर आप लॉन्ग टर्म के अंदर बात करें तो ये शेयर्स जो है काफ़ी अच्छा जो है पोटेंशियल जो है रखता है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि अगर नीचे के भाव जो है वो अभी भी मिलने चाहिए। ये शेयर जनरली नाइन के मल्टीपल में चलता है, nine, eighteen, twenty seven, thirty six, तो अगला जो मल्टीपल है वो फोर्टी फाइव है, लेकिन यहाँ पे एक रेजिस्टेंस जो है वो मुझे लगता है और एक बार ये जो है शेयर प्राइस जो है बैंक निफ्टी के साथ और निफ्टी के साथ जो है रिएक्ट करता हुआ नजर आएगा। और बैंक निफ्टी आप लोग जानते हैं कि काफ़ी वोलेटाइल रहता है और बैंक निफ्टी की भी जो परफॉर्मेंस है वो वास्तव में ओवर वैल्यूड जो है है आज की डेट में अगर हम फंडामेंटल बेसिस पर बात करें और ग्राउंड लेवल पर कोई चीज़ें नहीं बदली हैं, लेकिन वर्ल्ड की जो स्टॉक मार्केट्स हैं उन रैली के साथ जो है उसने भी रैली की है। तो यहाँ पर ये वाली जो व्यू है वो मेरा इस तरीके का है। और जो लोग स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करते हैं तो आप लोग जानते हैं कि टेक्निकल सेटअप इस शेयर्स का भी काफ़ी मजबूत है, लेकिन मुझे ऐसा लगता है कि यहाँ पर इन्वेस्टर्स को थोड़ा सा अभी देखना चाहिए और, और जो फर्दर क्लियरिटी जो अगले क्वार्टर रिजल्ट्स में आती है उसके बाद ही जो है पोजीशंस बनाने के बारे में सोचना चाहिए। और किसी के पास अगर लंबी मात्रा के लिए में शेयर्स हैं और वो नीचे के शेयर्स पर अच्छे प्राइजेस पे उन्होंने शेयर्स लिया था और यहाँ पर 20, 30, 40, 50% जो भी प्रॉफिट्स आ रहे हैं, मुझे लगता है कि उसमें से कुछ हिस्सा जो है ज़रूर से ज़रूर बुक करना चाहिए। और सिमिलर व्यू जो है मैं अपने भी इन्वेस्टमेंट से रिलेटेड, क्योंकि मैं भी शेयर्स के अंदर जो है होल्डिंग रखता हूँ, तो मैं जो व्यू मैंने आपके साथ शेयर करें सिमिलर व्यू जो है मैं अपनी भी पर्सनल इन्वेस्टमेंट पे रखूँगा। आपको ये वीडियो कैसी लगी ये ज़रूर से ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। और इसके अलावा भी मैं आपके साथ ये बात करूँगा कि देखिएगा जो टेक्निकल सेटअप भी अगर आप देखेंगे तो ये जो रेजिस्टेंस है ये यहाँ पर फेस करना जो है लाजमी है। और हाँ, फेस इसलिए भी करेंगे, अगर आप यहाँ पे देखेंगे, मैं आपको ये दिखाता हूँ कि ये जो गैप था इस गैप को जो है फिल करने के लिए यहाँ पे आना था और यहाँ पर गैप फिल भी हुआ और ये जो पूरा जो एरिया है यहाँ पे पहले भी काफ़ी कंसोलिडेशन हुआ हुआ है। तो यहाँ पर ये अगर आप देखेंगे जब गिरावट भी हुई थी तो ये पूरा रेजिस्टेंस वाला लेवल अगर जो अभी दो तीन चार रुपये है यहाँ पर बहुत अच्छी जो है सप्लाई आएगी। तो हम अगर जो बड़े इन्वेस्टर्स हैं या जो बड़े ट्रेडर्स हैं वो यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने आएंगे एक दो रुपये और ऊपर होते के साथ, तो आप जो है उसके हिसाब से जो है अपनी जो व्यू बना सकते हो। और अगर आप पी रेशियोज़ के फ्रंट पे भी देखेंगे तो दिग्गज बैंक जो है इस सेक्टर के अंदर है, जो बड़े बैंक्स हैं उनके साथ भी देखेंगे तो पी का जो रेशो है वो ऐसा नहीं है कि काफ़ी कंफर्टेबल है, क्योंकि जो भी पिछले साल के हिसाब से तो प्रॉफिट ही नहीं है। तो बुक वैल्यू भी जो है twenty eight point six eight है, तो वन पॉइंट फाइव जो है करीबन प्राइस टू बुक वैल्यू भी हो गई है। तो यहाँ पर जो बहुत लंबे समय के जो होल्ड करने वाले लोग हैं उनके लिए तो देखिएगा अभी भी होल्ड बनता है, लेकिन जिन लोगों ने भी पीछे नीचे एक बार शेयर्स के प्राइस जो है नीचे प्राइस पे लिए तो मुझे लगता है कि वहाँ पर एक प्रॉफिट बुकिंग जो है बनती है। और डिविडेंड अभी आया नहीं और आरबीआई का भी रेगुलेशन है कि डिविडेंड अभी बैंक सेट जो है डिक्लेयर नहीं करेंगे, लेकिन बैंक काफ़ी अच्छे तरीके से जो है काम कर रहा है, एक्सपेंड भी कर रहा है। लेकिन अभी सेक्टर के अंदर जो है दूसरे तरीके के जो चैलेंजेस हैं उनको देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि अभी यहाँ पर और आने वाले जो चार पाँच रुपये आगे अभी आप देखेंगे तो यहाँ पे काफ़ी अच्छी जो है सप्लाई आने की जो है संभावना है। ये व्यू जो है मेरे इंडिपेंडेंट व्यू हैं और इन्वेस्टमेंट करने से पहले आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र को कंसल्ट करिएगा, उनसे सलाह लीजिएगा और उसके बाद ही अंतिम फैसले पर पहुंचने की कोशिश करिएगा। ये वीडियो आपको कैसी लगी ज़रूर से ज़रूर आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। वीडियो इसी तरीके से देखते रहिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you very much.